हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? I hope कि आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग यूपी tet दिसंबर 2016 का पेपर सॉल्व कर रहे थे, तो 20 क्वेश्चन हम लोग cdp के सॉल्व कर चुके हैं और आज हम लोग 21 से 30 तक सॉल्व करेंगे। आज ही आपका कंप्लीट हो जाएगा जितने भी क्वेश्चन आपके cdp के पूछे गए थे 2016 दिसंबर में। तो पहला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इससे पहले आप लोग दोस्तों वीडियो को शेयर कर दीजिए, नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, संगणन सिद्धांत निम्न में किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है अधिगम, बी है अभिप्रेरणा, सी है स्मृति, डी है सृजनात्मकता। तो दोस्तों संगणन सिद्धांत जो है ये किससे संबंधित है? ये स्मृति से संबंधित है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा। संगणन सिद्धांत जो है दोस्तों ये स्मृति से संबंधित है। मनुष्य जो है वही सूचना के द्वारा निर्णय का निर्माण करता है जो समस्या समाधान में सहायक होती है। तो ये हमारा स्मृति से रिलेटेड होगा संघनन। और ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है यूपी tet दिसंबर 2016 में। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, क्षेत्र सिद्धांत निम्न में किस वर्ग का सिद्धांत है? ऑप्शन ए है व्यवहारवादियों का, बी है संरचनावादियों का, सी है आपका मनोविश्लेषकों का, डी है गेस्टाल्टवादियों का। तो यहाँ पे क्षेत्र सिद्धांत जो है किस वर्ग का सिद्धांत है ये आपको बताना है। तो दोस्तों ये जो है क्षेत्र सिद्धांत जो है ये गेस्टाल्टवादियों का सिद्धांत है। ऑप्शन डी जो है ये आपका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों ये जो है क्षेत्र सिद्धांत कूट लेविन द्वारा प्रतिपादित किया गया। किसके द्वारा? कूट लेविन द्वारा। तो ये भी आपसे पूछ सकता है कि क्षेत्र सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, तो ये कूट लेविन के द्वारा प्रतिपादित किया और ये क्या थे? गेस्टाल्टवादी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके मापन हेतु किया जाता है? ऑप्शन ए है व्यक्तित्व, बी है रुचि, सी है बुद्धि, डी है अभिक्षमता। जैसा कि आपने इससे पहले की वीडियो देखी होगी तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको देखने को मिला होगा, जो है भाटिया बैटरी बुद्धि परीक्षण। तो दोस्तों ये किससे रिलेटेड है? ये बुद्धि से रिलेटेड है। ऑप्शन सी जो है ये आपका करेक्ट आंसर होगा। भाटिया बैटरी जो दोस्तों जो है बुद्धि मापने के लिए प्रयोग किया जाता है और भाटिया द्वारा भारत में बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया गया था। ये एक क्या है? शाब्दिक बुद्धि परीक्षण है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अभिक्रमायोजित अधिगम का प्रत्यय किसने दिया था? ऑप्शन ए है हल, बी है थॉर्नडाइक, सी है स्किनर, डी है वाटसन। तो यहाँ पे अभिक्रमायोजित अधिगम का प्रत्यय किसने दिया ये आपको आंसर करना है। तो दोस्तों ये किसने दिया? स्किनर ने दिया था। ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर होगा।
अभिक्रमायोजित के बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में देखें तो दोस्तों ये अधिगम का अर्थ किसी योजना के अनुसार शिक्षण और अधिगम की क्रिया को साकार रूप प्रदान किया जाता है। किसके द्वारा? अभिक्रमायोजित अधिगम के द्वारा। BF Skinner ने 1942 से 43 में सक्रिय अनुबंध अनुक्रिया सिद्धांत या फिर क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत का प्रतिपादन किया। कब किया? 1942 या 43 में। तो इसको आप लोग नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखेंगे, व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष अस्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है अधिगम, बी है अभिप्रेरणा, सी है अभिवृत्ति, डी है अभिक्षमता। व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष अस्थायी परिवर्तन जो कि प्रचलित अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? उसे अधिगम कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अधिगम की बात करें दोस्तों, अधिगम जो सीखना इसको बोलते हैं, ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा अभ्यास के फलस्वरूप व्यवहार में जो है अपेक्षाकृत अस्थायी परिवर्तन होता है, ये आपका अधिगम होता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा है? ऑप्शन ए है प्रतिदर्श सिद्धांत, बी है समूह कारक सिद्धांत, सी है गिलफोर्ड का सिद्धांत, डी है फ्लूइड तथा क्रिस्टलाइज्ड का सिद्धांत। तो ये थोड़ा आपका डीप जाके पूछ लिया है, संज्ञान किस बुद्धि के सिद्धांत का हिस्सा है, तो ये गिलफोर्ड का सिद्धांत है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों यहाँ पे गिलफोर्ड की हम लोग बात कर रहे हैं तो इन्होंने और उनके सहयोगियों ने बुद्धि का जो त्रिविमीय प्रारूप प्रस्तुत किया था और इनके द्वारा जो है तीन विमाओं के परिप्रेक्ष्य में देखा जा सकता है बुद्धि को। पहला जो है सामग्री है, दूसरा जो इन्होंने बताया संक्रिया और तीसरा जो है उत्पाद। उसमें संक्रिया की हम लोग बात करें तो संक्रिया को जो है पुनः पांच प्रकार में उसको डिवाइड किया गया। जो पहला था संज्ञान, दूसरा स्मरण। दोस्तों आप लोग इसे नोट कर सकते हैं क्योंकि मैं यहाँ पे राइट नहीं कर सकती, थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है मुझे, तो आप लोग मैं बता रही हूँ, आप लोग नोट कर सकते हैं। संक्रिया जो है दोस्तों, संक्रिया को पांच प्रकार में डिवाइड किया गया था। पहला जो है संज्ञान, सेकंड है स्मरण, थर्ड है परंपरागत चिंतन, फोर्थ है गैर परंपरागत और फाइव है मूल्यांकन। तो ये संज्ञान आपका उसी में से पूछा गया संक्रिया से। तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि ये थोड़ा डीप आपसे क्वेश्चन किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर गिलफोर्ड होगा। इससे रिलेटेड मैं अलग से वीडियो आप लोगों को दे दूंगी ताकि आपके मन में कोई कन्फ्यूजन न रहे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 8 वर्ष के सुधीर की मानसिक आयु 10 वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी है? दोस्तों बुद्धि को फार्मूला मैंने बताया भी था, इसका जो फार्मूला होता है मानसिक आयु अपान वास्तविक आयु होता है। तो आपका यहाँ पे दिया हुआ है 8 वर्ष के सुधीर की मानसिक आयु 10 वर्ष है। मानसिक आयु आपका कितना दिया हुआ है, ये 10 वर्ष दिया हुआ है और 8 वर्ष के सुधीर वास्तविक आयु जो है 8 है। इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। दोस्तों ये आपका एक क्वेश्चन यहाँ से पूछता है, IQ से पूछ लेता है, तो अगर आपको ये फार्मूला पता होगा तो आप लोग उसे आसानी से कर लेंगे और यहाँ पे कोई रटना नहीं है, आप अपना एक नंबर प्लस करके आएंगे। तो यहाँ पे हम लोग इसको 2 4 जा 8, 2 5 जा 10, यहाँ पे कट करते हैं, 4 2 जा 8, 4 5 जा 20। यहाँ पे 25 का 5 से मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग, 25 5 125, आपका 125 जो है इसकी IQ यानी बुद्धि लब्धि आएगी। तो ऑप्शन डी आप देख पा रहे होंगे, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी 125। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। IQ equal to होता है मानसिक आयु अपान वास्तविक आयु इंटू 100, इंटू 100 होता है। दोस्तों यहाँ पे मैं भूल गई थी, इंटू 100 होता है। तो इस तरह से आप फार्मूले पे कर सकते हैं और एक नंबर जो है प्लस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन अब हम लोग देखेंगे, संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? ऑप्शन ए है जेम्स लैंग सिद्धांत, बी है हाइपोटोल्सिक सिद्धांत, सी है सक्रियता सिद्धांत, डी है अभिप्रेरणा सिद्धांत। तो इसमें पूछा है कि किस पर आधारित है। तो दोस्तों ये जो है आपका समय का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है। तो दोस्तों ये ऑप्शन ए आप देख पा रहे होंगे, जेम्स लैंग सिद्धांत, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी इच्छा या आवश्यकता में रुकावट पड़ने पर उससे उत्पन्न होने वाला सांवेगिक तनाव कहलाता है। ऑप्शन ए है द्वंद्व, बी है कुंठा, सी है चिंता, डी है तनाव। तो दोस्तों ये क्या कहलाता है? ये कुंठा कहलाता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। और ये दोस्तों मैकडूगल ने 14 संवेग बताया, जैसे कि इससे पहले भी मैंने बताया है। किसी इच्छा की पूर्ति न होने पर कुंठा संवेग की उत्पत्ति होती है। किसी भी इच्छा की पूर्ति न होने पर कुंठा संवेग की उत्पत्ति होती है। मैकडूगल ने कितने 14 संवेग बताए, किसने? मैकडूगल ने। यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन बनता है। अगला क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं और आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो है आपका जो दिसंबर 2016 को जो यूपी tet में cdp के क्वेश्चन पूछे गए थे, आज वो सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। इसके बाद हम लोग अगला जो यूपी tet का पेपर हुआ है उसे स्टार्ट करेंगे। तो ये क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, कोहलबर्ग का सिद्धांत निम्न में से किस विकास से संबंधित है? ऑप्शन ए है भाषा विकास, बी है सामाजिक विकास, सी है नैतिक विकास, डी है शारीरिक विकास। तो दोस्तों कोहलबर्ग का सिद्धांत निम्न में से किस विकास से संबंधित है? तो ये नैतिक विकास से संबंधित है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। और ये आपसे कई बार पूछा हुआ है, सारे पेपर में आपने इससे पहले अगर देखा होगा तो पूछा है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये थे आज की सीरीज के ये क्वेश्चन और आपका ये जो 2016 का पेपर था ये कंप्लीट हो गया है। इसमें जो cdp के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो कैसी लगी ये वीडियो? अच्छी लगी होगी दोस्तों तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करिएगा, अपना लव और सपोर्ट इसी तरह बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए, thank you.